हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel GYAN NETRA Study Channel में। दोस्तों, आज हम 5 फरवरी 2021 के current affairs जो हैं वो आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वह चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही में बेल आइकन को जो है वो प्रेस कर लें ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो टाइम टू टाइम मिलती रहे। और हाँ दोस्तों, पिछले कल हमने एक क्वेश्चन पूछा था तो इसका राइट आंसर दिया था सालू कुमारी जी ने। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। चार फरवरी को किस देश द्वारा अपना तिहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया गया है? तो दोस्तों, चार फरवरी को जिस देश के द्वारा अपना तिहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया गया है वह है श्रीलंका देश। तो दोस्तों, इस पिक में आप फ्लैग के द्वारा ही पहचान सकते हैं कि यह है श्रीलंका देश। तो दोस्तों, बात कर लेते हैं इसके बारे में कुछ पॉइंट्स की। चार फरवरी 2021 को श्रीलंका ने अपना तिहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया है। श्रीलंका चार फरवरी 1948 को आज़ाद हुआ था। तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं श्रीलंका देश की। इसकी राजधानी है जयवर्धनपुरा कोट्टे और दूसरी कोलंबो। और यहाँ के राष्ट्रपति हैं गोतब्या राजपक्षे और पीएम हैं महिंद्रा राजपक्षे। तो दोस्तों, आगे हम क्वेश्चन नंबर टू को डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टू रहेगा, स्विच दिल्ली अभियान किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो दोस्तों, ये शुरू किया गया है मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी के द्वारा। तो दोस्तों, इसके बारे में पॉइंट्स जो हैं वो हम जान लेते हैं। इलेक्ट्रिक वाहनों के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री ने 4 फरवरी 2021 को स्विच दिल्ली अभियान शुरू किया है। यह अभियान लोगों को इलेक्ट्रिक वाहनों के लाभों के बारे में शिक्षित करेगा। इस अभियान का उद्देश्य दिल्ली के प्रत्येक व्यक्ति को प्रदूषण फैलाने वाले वाहनों से शून्य उत्सर्जन वाले इलेक्ट्रिक वाहनों पर स्विच करने के लिए सूचित, प्रोत्साहित और प्रेरित करना है। तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। हाल ही में भारत और अमेरिका के बीच युद्ध अभ्यास नामक सैन्य अभ्यास कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो दोस्तों, ये किया जाएगा राजस्थान में। तो दोस्तों, भारत और अमेरिका के बीच जो सैन्य एक्सरसाइज होती हैं उनका नाम रहेगा वज्र प्रहार, कोप इंडिया, टाइगर ट्रंप और एक का तो नाम है युद्ध अभ्यास, जो हमने अभी इस क्वेश्चन में आपको बताया। तो दोस्तों चलिए नेक्स्ट बात कर लेते तो दोस्तों इसके बारे में भी कुछ पॉइंट्स जो हैं वो जान लेते हैं। राजस्थान में यह सैन्य अभ्यास 8 से 21 फरवरी के बीच आयोजित किया जाएगा। इस अभ्यास का उद्देश्य दोनों सेनाओं के बीच सहयोग को बढ़ाना है। तो दोस्तों आप पिक में देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अब क्वेश्चन नंबर चार से। हाल ही में किसे जायद पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों ये सम्मानित किया गया है संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस जी को। तो दोस्तों यूएनओ की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को और यूएनओ के महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरस और यूएनओ की फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो आगे बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। हाल ही में दुनिया की सबसे लंबी स्विंग राइड कहाँ ओपन की गई है? तो दोस्तों ये की गई है दुबई में। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। हाल ही में मानव बंधुत्व अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? तो दोस्तों आप वीडियो में देख सकते हैं ये मनाया गया है चार फरवरी को। दिसंबर 2020 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 4 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस के रूप में घोषित करने का संकल्प लिया था। दिवस का उद्देश्य विभिन्न संस्कृतियों और धर्मों या मान्यताओं के प्रचार के बारे में जागरूकता बढ़ाने के महत्व को रेखांकित करना है। यह दिवस 4 फरवरी 2021 को पहली बार a pathway to the future विषय के तहत मनाया गया है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। हाल ही में आरबीआई ने 2021-22 के लिए जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो दोस्तों ये लगाया है 10.5 परसेंट। तो दोस्तों आरबीआई ने 1 अप्रैल 2021 से शुरू होने वाले वित्तीय वर्ष के लिए जीडीपी वृद्धि दर का 10.5 परसेंट रहने का अनुमान लगाया है। तो दोस्तों आरबीआई की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को।
तो दोस्तों आगे बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। हाल ही में किस बैंक के द्वारा एकीकृत लोकपाल योजना लागू करने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों ये की गई है आरबीआई के द्वारा। भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंक ग्राहकों के लिए शिकायत निवारण तंत्र में सुधार करने के लिए एक एकीकृत लोकपाल योजना की घोषणा की है। यह योजना जून 2021 में शुरू की जाएगी। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। हाल ही में कौन सा राज्य पाँच लाख कोविड टीकाकरण को पूरा करने वाला देश का पहला राज्य बना है? तो दोस्तों ये बना है उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों
तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस रहेगा, हाल ही में असम के पहले हेलीपोर्ट का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो दोस्तों ये किया गया है मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा। तो दोस्तों अब आपके लिए एक क्वेश्चन रहेगा होमवर्क के लिए, हाल ही में विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया है? तो दोस्तों इसका आंसर जो है आप कमेंट बॉक्स में हम तक भेजिए कि हाल ही में विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया है। और हाँ दोस्तों, कल के क्वेश्चन का राइट आंसर जो है वो दिया था, सबसे पहले दिया था सालू कुमारी जी ने, उसके बाद कनिका शर्मा ने और उसके बाद उषा शर्मा जी ने। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। धन्यवाद दोस्तों।